इस्तार प्लस के शो सुहानी से एक लड़की में बहुत ही मेजर डेवलपमेंट हो रहा है। जहां शो के मेकर्स ने डिसाइड किया है कि वो शो में लीप लेंगे। शो नेक्स मंथ लीप ले लेगा। यह लीप की न्यूज ना सिफ एक्टर्स के लिए बड़ी न्यूज थी बल्कि ओडियूस को भी सोचने पर मजबूर कर रही थी और इसी वज़े से अक्टरस नेहा यादो और देबश्ची बिश्वास जो की सौमय और मेनका का रोल प्ले कर रही थी शो में वो दोनों ने इस को कह दिया अलविदा इस साल इसी तरह दृस्ट्री धामी सिदात कानिक और निया शर्मा ने भी अपने शो को कह दिया था अलविदा क्योंकि वो लोग स्क्रीन पर बड़ी उम्र का रोल नहीं प्ले करना चाहते थे अब सबसे बड़ा सवाल आता है कि शो के लीड एक्टर साहिल मैता अका यूवराज क्या करने वाले हैं यह अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है कि साहिल शो को अलविदा कहेंगे या नहीं दरसल साहिल भी इस शो को कहने वाले थे गुडबाई क्योंकि वो भी स्क्रीन पर बड़ी उम्र का रोल नहीं प्ले करना चाहते इसी ज़िए मेकर्स अभी डिसाइड कर रहे हैं कि वो लोग कैसे साहिल को शो में बनाये रखें वेल यह सोचने के बाद सुहानी सी एक लड़की के फैंस यूवराज और सुहानी की जोड़ी को जरूर मिस करेंगे इस शो से जोड़ी और सारी अपडेट्स जाने के लिए प्लीज सब्स प्स्राइबस